कि अब बारिय और बताने के लिए जुड़ चुके मेरे सहयोगी आशीश वर्मा अशीश बताईए कौन सा स्टॉक को आज आपने जैकपॉट का दाजा दिया है कि महले में तो सोचना था इस समय किस तरह के स्टॉक्स को जैकपॉट बनाना चाहिए तो एक तो जहां पर वैलुएशन्स कमफोर्ट हो जिन स्टॉक्स में अभी भी अपसाइट पुटेंशल नजर आता हो स्टॉंग परिंटेज वाली कमपनीज हों फिनैंशल मस्बूत हों सरकारी पॉलिसी इस फेबरूबल हो और उस पर अगर खबरों का सारा मिल जाए तो क्या बात है तो ऐसे ही एक इंट्रिस्टिंग मिक्स ढूंड कर लाया हूं जा पर यह सब फैक्टर्ज हैं और वो कमपनी है सरकारी नवरतन कमपनी जो आज खबरों में जिसके आप लोग लगाता आप चार्चा कर रहे हैं यानि की रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कोपरेशन यह कंपनी बहुत इंट्रिस्टिंग है नाइटीन सिक्टीन में जब इस कंपनी का गठन हुआ था तब देश में सूखा पड़ा हुआ था तब उस समय पॉलिटिकल लीडर्स की यह चाहती कि हमारे अग्रिकल्चर का नहीं होराइजन्स पर डिवर्सिफाई करा और आज एक लीडिंग इंफ्रसक्ट्चर फ्राइंस कंपनी है जो की पावर सेक्टर वाल्यू चेन में अक्रॉस दबोर्ट फ्राइंसिंग करने का काम करती है तो चाहे हो जनरेशन हो ट्रांसमिशन हो डिस्रिबूशन हो सब मे कंपनी अक् Davidson नजर आएगी और डॉमेस्टिक मार्केट्स में जितनी रेटिंग एजनी रही इंडिल करेंगा कर्ती होगी नजहाकि लेकिन यह स्टॉक मही के महिने में इस साल 2202 रॉपे की है से खंडा पड़ता हुआ नजर आया था तैंटीस परसंट वहां से नीचे काम काज कर रहा है क्यों क्यों कि इस कंपनी के फ्रैंशन सुर्वा प्रेशर था एनायम्स लगातार कमजोर हुए थे और उसका इंपक्ट अर्निंग्स पे देखने को मिला था और उसका बड़ी वज़ और वो फॉलिंग स्पेट्स के जलते आरुईज गिरे थे 14.7 परसंट पर आयते लास्ट जो रीसेंट लोज हैं इस कंपनी के लिहाद से पर जो दे स्कीन के बाद का जा रहा है पावर सेक्टर में एक्रॉस पावर वैल्यू चेन स्ट्रॉक्चरल इंप्रूव्मेंट जो ह आएंगे और इस कंपनी की खाजियत यह है कि conservative रही है हमेशां RBI के norms को फॉलो करा है और अपने पीर जो स्पेस में उनके सामने तो कभी भी इसने कोई निगेटिव सर्प्राइस प्रिंग अप नहीं करा है फ्रैंशल साथ दो सरकारी कंपनी इस सिमिलर लक्ष्मी जिनकी ब साथ के सामने 29,000 प्रोपे का मार्केट काप पी महज 4.7 पर टाइमस पर आपको नज़र आएगा यह मैं FI 17 के एक्चुल लर्निंग सी बात कर रहा हूं कोई future projections की बात नहीं कर रहा हूं बहुत strong shareholding है सरकार का इस कंपनी में 59% stake है FIIs का almost 25% हिस्सा और बहुत diversified यह stake है कई सारे FIIs hold करते है mutual funds और Bima companies के पास 33% के आसपास का हिस्सा यानि की 90% से जादा equity इस कंपनी की बेहत strong hands में आपको नज़र आएगी valuations आम तोर पर हम book value पर share पर करते हैं वो projections आपकी screens पर हैं इसमें यह one time के नीचे आपको trade करती हुए नज़र आएगी 0.73 है यह और वो 0.79 ताइम इस तना का comfort valuations देते हैं और ध्यान रखें REC तमाम central government की power schemes की nodal agency है लगातार फाइदा मिलेगा गुजराद elections की आप लोग बात कर रहे थे उसमें clear यह निकल के आया है कि urban area से बीजेप को mode मिले लेकिन rural area से नहीं और इसलिए जाथ तब भोकर जीजेश यह बात highlight कर रही है कि आप budget में rural emphasis होगा REC को उसका obvious फाइदा मिलने वाला है और हम अब तक stock attractiveness की बात कर रहे थे capital appreciation की बात कर रहे थे dividend 9.65 पैसे पिछले साल इसने dividend दिया था यानि कि इस समय साड़े 6% के आसपास की dividend yield यह company डोल आउट करती और लक्षमान की exclusive तो सोने पर सुआगा इसलिए मुझे लगता है REC बहुत attractively placed है